पुने हाइवे पर मंगलवार जाते गाउ फाटा के पास खड़े ट्रक को स्कॉर्पियो ने जोरदार टक्कर मार दी इसमें स्कॉर्पियो में सवारती लोगों की मोत हो गई जबकि एक व्यक्ती गंबी रूप से घायलो गया सबी लोग धूले के रहने वाले थे पुलीस इंस्पेक्टर राजेंद्र बोसले ने बताया कि सुबह का वक्त होने की वज़े से स्कॉर्पियो चालक को नींदा गई और कार अनियंत्रित हो गई इसके बाद दुरगटना हो गई पुलीस बादे का वक्त है